Hello everyone welcome to immi info तो रनिंग में काम कर रहा था तो एक केस स्टडी आया है सामने। तो सोचा इसके ऊपर एक छोटा सा वीडियो बना दूँ कि दिया जाए। तो बहुत से लोग ऐसे सफ़रर होते हैं जो ऐसे केसेस में। तो मैंने सोचा एक वीडियो डाल दूँ और थोड़ा सा शॉर्ट टाइम में बातचीत कर दूँ ताकि ऐसा प्रॉब्लम अगर नेक्स्ट टाइम आ जाए तो कहीं भी मदरबोर्ड पे वो आसानी से सॉल्व किया जाए और आप लोग कर सको। जो <clears throat> बिगिनर है, नया काम सीख रहे हो और जो पुराना है उससे तो पता है। तो ये मॉडल है आसूस का मदरबोर्ड है, ये 41 सीरीज़ का मदरबोर्ड है। तो 41 नहीं एम बी सपोर्टेड है। इसका मॉडल नंबर है M five A seventy eight L M L X V two देख सकते हो यहाँ पर लिखा है। इसका रिवीजन है थ्री पॉइंट ज़ीरो तो देखो प्रॉब्लम <clears throat> कुछ ऐसा है कि बोर्ड में बोर्ड चलने के बाद जो नॉर्मली जो एक एसएमएस आता है मैसेज एरर मैसेज आता है तो वही वाला सेम प्रॉब्लम इस बोर्ड में भी हो रहा है। तो मैंने सोचा इसके ऊपर मेरा पिछला एक वीडियो था, वो बायस रिलेटेड था। तो देखो इस टाइप के प्रॉब्लम पहले प्रॉब्लम को थोड़ा सा देख लो, उसके बाद बातचीत करेंगे और इसको सॉल्व कर देंगे। और इस बोर्ड का सोल्यूशन प्रॉपरली अगर आप देखेंगे तो कोई काम नहीं आएगा। वीडियो को अगर स्किप ना करेंगे तो आपका काम आएगा, क्योंकि आज मैं शॉर्ट टाइम में टोटल जो मदरबोर्ड होता है वो सारा फंडा कहाँ पे होता है, यूएसबी ओवर जो होता है, USB device over current status detected होता है और after your system will be shut down after 15 second जो एरर मैसेज आके कंप्यूटर ऑफ हो जाता है 15 सेकेंड बाद, वो वाला प्रॉब्लम अगर किसी भी मदरबोर्ड पे आपको आए तो इस वीडियो को ध्यान से देखो, नेक्स्ट टाइम किसी के पास जाना नहीं पड़ेगा और खुद ही सॉल्व कर सकोगे और इसके लिए भी कोई दूसरा वीडियो देखना नहीं पड़ेगा अगर इस वीडियो देख लिया तो। तो पहले थोड़ा सा देख लो, इस मदरबोर्ड को मैं चलाता हूँ, डिबग कार्ड कहाँ गया, ये देखो। तो बीजीए एक लगा देता हूँ ताकि समझने में आसान हो जाए। तो बीजीए मैंने लगा दिया। तो अब देखो बोर्ड को मैं ट्रिगर कर रहा हूँ, ठीक है। चलो बोर्ड को ट्रिगर कर दिया। देखो इसका जो बीप दिया डिस्प्ले इसका आ चुका है, ठीक है। तो ये देखो डिस्प्ले इसका आ चुका है। डिस्प्ले आने के बाद ये वाला मैसेज आ रहा है, यूएसबी दिखा रहा है keyboard not detected, keyboard detected, no keyboard detected, USB device over current status detected, system will be shut down 15 second. ये देखो ऑफ हो गया और यहाँ पर भी देखो, देख सकते हो ऑफ हो गया। अब जितनी बार चलाने की कोशिश करेंगे ये सिस्टम 15 सेकेंड बाद ऑफ हो जाएगा। देखो इस टाइप के केसेस में सोल्यूशन बहुत सा है, लेकिन वो जितने भी सोल्यूशन है मैं सारा आपको बता दूँगा। तो जितना मैं पॉसिबल है <clears throat> मेरी तरफ़ से वो मैं बता दूँगा। तो इस बोर्ड को तो सॉल्व कर लेंगे तो उससे पहले छोटा सा बातचीत करेंगे ताकि अगर कोई भी आर्किटेक्चर का, कोई भी मॉडल का बोर्ड आपके पास अगर आया है और सेम इशू है तो आपको क्या क्या स्टेप लेने, लेना है क्या क्या काम करना है, वो सब आप सीख जाओगे। इस वीडियो को अगर देखेंगे तो। तो ध्यान से देखो अगर काम सीखना है तो। ये जो 41, 31, 945, 55 सीरीज़ का जो मदरबोर्ड होता है तो इन सब बोर्डों में जो यूएसबी पावर के लिए बहुत सारा दो तीन कम से कम दो तो रहेगा मिनिमम। ये देखो ऐसे टाइप के कुछ जंपर हुआ होता है यहाँ पर जो ये यूएसबी पावर का है। तो ये जंपर देने का मतलब ये है कि अगर आप नॉर्मली रखोगे ये देख सकते हो एक सेकेंड मेरा ओपनर किधर गया? अभी देखो वीडियो क्लियर दिख रहा है ना? हम्म। अब देखो यहाँ पर एक नोड है फोर लिखा है जहाँ पर। तो इस साइड में अगर इस दोनों में अगर ये रहेगा तो दिखाता हूँ। ये दोनों में अगर ये जंपर में अगर जंपर रहेगा ये दोनों पिन में तो आपका यूएसबी मदरबोर्ड जब ऑन करेंगे तब काम करेगा यूएसबी पावर ठीक है? और अगर मैंने जंपर को इधर लगा दिया इस साइड में लगा दिया तो क्या होगा? अगर मदरबोर्ड आपने शट डाउन कर दिया और एसएमपीएस का पावर आपने ऑफ़ नहीं किया यूपीएस का या फिर मेन पावर तो भी आपका <clears throat> यूपीएस मदरबोर्ड में पावर रहेगा यूएसबी में, ठीक है? तो जैसे ऐसा करते हैं बहुत सारा लोग, ये जंपर अगर आपने किया तो इसमें एक फ़ायदा भी है। तो आप कहीं भी यूएसबी जो ब्लूटूथ डिवाइस मिलता है, हमारा जो हेडफोन वगैरह मिलता है, वो अगर मदरबोर्ड बिना ऑन करके भी आप चार्ज कर सकते हो, ठीक है? तो और इधर रहेगा तो मदरबोर्ड ऑन करने के बाद ही यूएसबी में पावर आएगा। तो देखो, ये एक जंपर है, यहाँ पर दिख रहा है, ये वाला एक है, ये है, और भी है, और फॉन्ट यूएसबी यहाँ पर एक, दो, तीन दिया है इस बोर्ड में। तो फॉन्ट के लिए भी एक जंपर होगा यहाँ पर, ये ये देख सकते हो यूएसबी पावर फाइव जो इस बोर्ड में ये वाला जंपर मिसिंग था, जिसके कारण ये प्रॉब्लम हो रहा था। तो मैंने पहले नहीं देखा, पहले ये फॉलो नहीं किया, बोर्ड जब आया ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से जो होता है, हम हम सब में ओवर कॉन्फिडेंस होता है तो उसी में ही प्रॉब्लम जाके शुरू होता है ओवर कॉन्फिडेंस की वजह से। तो मैंने देखो पहले ये दोनों प्रोटेक्शन हटा दिया, एक बार बायस को रीप्रोग्राम कर लिया, पर सॉल्व नहीं हुआ। फिर जाके बोर्ड को ध्यान से देखा इसको जो फिजिकली क्या है, तो बाद में पता चला जो यहाँ पर एक यूएसबी जंपर है वो मिसिंग है। तो चलो इस बोर्ड को तो छोड़ देते हैं। तो अब देखो थोड़ा सा बेसिक नॉलेज समझ लो, मैं दिखा रहा हूँ। तो काम कैसे करते हैं ये यूएसबी ओवर करंट प्रोटेक्शन जो है वो कैसे काम करते हैं और क्यों बोर्ड में मैसेज एरर मैसेज आता है, ये आपको समझना है। देखो ये जंपर यूज किया गया है, तो मैं थोड़ा सा समझा देता हूँ। एक सेकेंड, एक यहाँ पर एक <coughs> खुला वाला यूएसबी कहाँ था, <coughs> ये देखो ये है, सॉरी बोर्ड को इधर ले लेता हूँ, और ये देखो इससे समझ जाओ, ठीक है। तो ये है यूएसबी सॉकेट, तो इस साइड में यूएसबी पॉजिटिव है जो बीसीसी 5 वोल्ट आएगा, एकदम पहला वाला एक नंबर पिन होता है ये वाला, देख सकते हो। और इसके बाद और एक पिन, दूसरा जो पिन है वो है डेटा प्लस, और तीसरा जो है डेटा माइनस, और चौथा जो है लास्ट वाला वो पिन है ग्राउंड। तो इसे हटा देते हैं, अभी बात करते हैं। तो देखो ये तीन जंपर यहाँ पर दिख रहा है इस बोर्ड में। तो ये तीन जंपर में से कहीं भी आप एक जंपर को हटा देंगे तो अभी जो डिस्प्ले में देखा वो सेम एरर मैसेज आएगा, क्योंकि क्यों आएगा वो उसका पीछे भी रीजन है, मैं बता रहा हूँ। तो देखो यहाँ पर कुछ डायग्राम ऐसे किया गया है आर्किटेक्चर में, जो 5 वोल्ट यहाँ पर आएगा वो 5 वोल्ट ये फ्यूज के थ्रू, यहाँ पर एक डिवाइडर है, डिवाइडर के थ्रू ये देख सकते हो इसमें जाएगा, यूएसबी में जाएगा। और ये जंपर अगर आप रिमूव कर देते हो तो 5 वोल्ट यहाँ तक आके रुक जाएगा, आगे नहीं जाएगा। और डायग्राम कुछ ऐसा क्रिएट किया गया है कि 5 वोल्ट अगर यहाँ पर मिसिंग हो गया तो कुछ ऐसा एरर मैसेज आ जाएगा, ठीक है। तो इससे डिटेल्स में समझाने के लिए स्कीमेटिक पे जाके डिटेल्स में समझाने के लिए 30 मिनट्स लग जाएगा या फिर उससे भी ज़्यादा लग जाएगा, पर बेसिक जो है थोड़ा सा समझ लो और शॉर्ट टाइम में मैं समझा देता हूँ ताकि नेक्स्ट टाइम कोई भी बोर्ड आ जाए तो आपको क्या करना है वो पहले समझ लो। अगर ऐसा मैसेज एरर मैसेज के साथ बोर्ड आ रहा है तो देखो 31, 41, 945 जो है उसमें से तो आपको जंपर मिल जाएगा। तो पहले इस टाइप का अगर बोर्ड आ जाए तो सबसे पहला काम आपको देखना है कि यहाँ पर जितने भी यूएसबी पावर का जंपर है वो सही से लगा हुआ है कि नहीं। अगर कोई भी मिसिंग है तो समझ लेना, जैसे कि मान लो ये मिसिंग था तो अगर मिसिंग हो गया तो ऐसा एरर मैसेज आ रहा है आपके बोर्ड में, और मिसिंग नहीं है तो देख सकते हो डायग्राम के हिसाब से जो मैंने पहले बोला फ्यूज वो जंपर पे 5 वोल्ट आएगा, उसके बाद फ्यूज पे जाएगा और फिर एक डिवाइडर होके इसमें जाता है। ये एक डायोड है, ठीक है।
तो ये डायोड भी कभी कभार ख़राब होने के वजह से जो हमारा ये जो एरर मैसेज आ रहा है वो भी आता है। तो उस टाइम हम क्या करते हैं, ये एक प्रोटेक्शन का काम करता है, इसे रिमूव करने से सॉल्व हो जाता है। और बायोस बायोस रिलेटेड प्रॉब्लम जो आता है, जो यूएसबी ऐसा मैसेज आने के बायोस रिलेटेड, वो लेटेस्ट मदरबोर्ड में कुछ कुछ मदरबोर्ड में आता है, लेकिन बैकडेटेड जो मदरबोर्ड है उन सब मदरबोर्डों में कुछ ऐसा ही रीजन होता है। अगर <clears throat> देखो यहाँ पर कुछ आज आसपास कुछ कैपेसिटर होता है और ये और एक ड्राइवर आईसी के साथ भी कनेक्टेड होता है जो यूएसबी, वो आईसी अगर ख़राब हुआ तो वो शॉप एट शॉप सिक्स का होता है। तो ये यहाँ पर मुझे दिख नहीं रहा है, इस बोर्ड में कुछ ऐसा नहीं किया गया है। जो यहाँ पर ड्राइवर आईसी दिया है ये वीआरएम सेक्शन के लिए दिया है, तो इस बोर्ड में ऐसा कुछ ड्राइवर नहीं दिख रहा है। पहला बात तो ये है। दूसरा बात ये है, अगर लेटेस्ट मदरबोर्ड आपके पास आ जाए, मान लो एक एट्टी वन आ गया या फिर हंड्रेड टेन आ जाए, तो उस बोर्ड में मैं दिखा रहा हूँ, कहाँ गया, यहाँ पर ही तो था। तो लेटेस्ट जो बोर्ड आते हैं वो बोर्डों में आपको कहीं भी जंपर नहीं मिलेगा, ठीक है। तो कहीं भी आपको यूएसबी के लिए जंपर नहीं मिलेगा। तो इस बोर्ड में कुछ अलग सा आर्किटेक्चर में काम किया है, ये जंपर को हटा के डायरेक्टली डिवाइडर बना के रजिस्टर के थ्रू या फिर कुछ कैपेसिटर के थ्रू लाइन को भेजा गया है यूएसबी में। और यहाँ पर जो प्रोटेक्शन डायोड रहता है ये वाला, ये डायोड के ऊपर बेस करके बनाया गया है। तो देखो इस टाइप के बोर्ड में अगर प्रॉब्लम आ रहा है ऐसा, तो नॉर्मली अगर आप चेक करने के बाद सब कुछ ठीक है तो एक बार बायस करके देख सकते हो। अगर बायस करके प्रॉब्लम सॉल्व आउट नहीं होता है तो आप यहाँ पर जो यूएसबी प्रोटेक्शन रहता है ये वाला रिमूव करके देख सकते हो, आपका प्रॉब्लम 90% सॉल्व हो जाएगा। अगर फिर भी सॉल्व नहीं हुआ तो आपको थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा, ये जो थोड़ा सा ढूंढना पड़ेगा कि क्यों हो रहा है, और उसके लिए स्कीमेटिक की ज़रूरत है, क्योंकि यहाँ पर एक रजिस्टर के थ्रू, डिवाइडर के थ्रू ये जो वोल्टेज जाता है वो डिवाइडर कौन सा है वो आपको स्कीमेटिक से ढूंढना पड़ेगा। अगर स्कीमेटिक आपको रीड करना आता है तो सही बात है, अगर नहीं आता है तो प्रॉब्लम सोल्यूशन करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाएगा। तो देखो ऐसे ही होता है। तो इस बोर्ड को एक बार चला के देखते हैं और ये एक जंपर यहाँ पर लगा के देखते हैं। ये जो प्रॉब्लम था, कहीं भी एक जंपर ले लेता हूँ जो सॉल्व आउट होता है कि नहीं, ठीक है। देखो यहाँ पर मैंने जंपर डाल दिया यूएसबी पावर फाइव में। तो अभी एक बार बोर्ड को चलाएंगे।
मुझे ड्राइंग करके अगर मैं दिखाता तो और भी आप लोग अच्छे तरह से समझते, पर मेरा ड्राइंग इतना अच्छा नहीं है, बहुत ही घटिया है। तो अभी एक बार चलाते हैं और मैंने यहाँ पर <clears throat> जंपर लगा दिया। तो अभी चलाते हैं। अभी देखो कोड ले रहा है, डिस्प्ले इसका आ जाएगा अभी भी, देख सकते हो। देखो अभी भी नहीं आया पर आ जाएगा। सॉरी एक सेकेंड एक सेकेंड, ये मैंने वीजीए जो है वो लगाया नहीं। तो देखो अभी बोर्ड बंद नहीं होगा, ये चलता रहेगा। और वो वाला जो एरर मैसेज आ रहा था, अब देखो वो डायरेक्ट बूट ढूंढ रहा है। अब एक बार ये स्टार्ट करता हूँ ताकि आप लोगों को और भी अच्छी तरह से समझ आ जाए। कहाँ गया फ्रंट पैनल इसका? चलो एक बार ये स्टार्ट कर दिया मैंने। ये देखो कोड का वेरिएशन हो रहा है, यहाँ पर डिस्प्ले चला गया है। अब देखो आ गया, अब कोई मैसेज नहीं देगा, ये डायरेक्टली बूट पे चला जाएगा, ठीक है। अगर यही जंपर को मैंने हटा दिया, तो मैंने पहले भी नहीं देखा था कि यहाँ पर जंपर लगाया नहीं था, तो देखो ये हटा दिया मैंने। अब एक बार बोर्ड को चलाते हैं, ठीक है। तो अब एक बार बोर्ड को चलाते हैं और देखते हैं प्रॉब्लम क्या होता है। ये तीन जंपर मेंटेन है, एक P S to U S B के है और एक बैक यूएसबी के लिए, और यहाँ पर एक फ्रंट यूएसबी के लिए यूज किया गया। तो इसमें से मैंने फ्रंट यूएसबी वाला जो मिसिंग था वो मैं फिर से मिसिंग कर रहा हूँ और प्रॉब्लम आपके सामने आ जाएगा, देखते रहो। कोड का वेरिएशन हो रहा है अभी भी, तो देखते बाजार को मैंने हटा दिया, ये देखो डिस्प्ले आया है। अब ये वाला एरर मैसेज चला आया है, ठीक है। तो आपको बस ध्यान से फाइंड आउट करना है कि बोर्ड में प्रॉब्लम कैसा है। तो मैंने तो बता दिया, अगर जंपर मिसिंग है तो ऐसा एरर मैसेज आएगा, और अगर जंपर मिसिंग नहीं है तो बायस रिलेटेड हो सकता है, और यहाँ पर जो ये वाला प्रोटेक्शन डायोड होता है ये डायोड रिलेटेड हो सकता है। और तीसरी बात ये है, अगर लेटेस्ट मदरबोर्ड, जो लेटेस्ट सीरीज का मदरबोर्ड है, जो 110, 81, 61 का मदरबोर्ड है, इनमें से अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो आप ऐसा टाइप के प्रॉब्लम अगर हो रहा है तो बायस आप <coughs> पहले बायस पे जाए, <coughs> बायस को एक बार रीप्रोग्राम करें, अगर फिर भी सॉल्व नहीं हुआ है तो यहाँ पर कुछ प्रोटेक्शन जो होता है वो रिमूव कर दे। और उसके बावजूद भी अगर सेम प्रॉब्लम आ रहा है, आपका यूएसबी में सेम एरर मैसेज आ रहा है, तो फिर आपको बोर्ड, ये सेम मॉडल नंबर का बोर्ड का स्कीमेटिक डाउनलोड करना पड़ेगा, और स्कीमेटिक देख के आपको ढूंढना पड़ेगा कि यूएसबी पावर जो USB OVER CURRENTDETECTED प्रोटेक्शन वो जो सर्किट है वो कहाँ पर किया है उस बोर्ड के आर्किटेक्चर में, तो वहीं पर ढूंढ कर आपको एक रजिस्टर को चेंज करना है बस।
वो रजिस्टर फॉल्टी होने के वजह से वोल्टेज को ग्राउंड कर देता है, तब भी जाके वो सेम एरर मैसेज आता है। और देखो लैपटॉप के केसेस में भी ऐसा होता है, मैंने देखा है बहुत सारा केसेस होता है, पर लैपटॉप में कुछ अलग होता है। लैपटॉप के केसेस में अगर ऐसा प्रॉब्लम हो जाता है यूएसबी में कुछ, तो बेसिकली सोच लो, मान लो एक लैपटॉप में फोर यूएसबी है, उनमें से दो यूएसबी या फिर एक यूएसबी काम नहीं करेगा, या फिर लेफ्ट साइड का यूएसबी काम करेगा और राइट साइड का दो काम नहीं करेगा, या फिर राइट साइड का दो काम करेगा, लेफ्ट साइड का एक काम नहीं करेगा, या फिर ऐसा मैसेज आएगा। ऐसा होता है लैपटॉप में, मैंने देखा है, पर उसका भी सोल्यूशन सेम है, पर लैपटॉप का मदरबोर्ड कुछ अलग आर्किटेक्चर से होता है क्रिएट। जो प्रॉब्लम लैपटॉप का वीडियो जब मिलेगा तो धीरे धीरे वो भी सॉल्व आउट दिखा देंगे, कोई बात नहीं। और वीडियो अच्छा लगे, कुछ सीखने को मिला, देखो शॉर्ट टाइम में बनाया वीडियो को, अगर लॉन्ग टाइम कर देता, स्कीमेटिक पे जाता, डायग्राम पे जाता, तो वीडियो थर्टी मिनट या फिर फोर्टी मिनट, एक घंटा भी हो जा सकता था। तो शॉर्ट टाइम में समझ लो, अगर काम आपको थोड़ा बहुत आता है, बेसिक नॉलेज है तो समझ जाओगे, अगर बेसिक भी नहीं है तो बेसिक का तो काम मैं सिखाता नहीं हूँ। और वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को डू सब्सक्राइब, और मिलते हैं किसी अगले वीडियो पे, तब तक के लिए लव यू ऑल, जय हिंद।